Hello everyone, this is Kanish Jain. Alpha Plus Classes में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। स्टार्ट करते हैं हम एक्सरसाइज 8.1 क्वेश्चन नंबर 9 को। इसमें कहा है कि समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण बी डी पर दो बिंदुओं P और Q इस प्रकार स्थित हैं कि DP बराबर BQ के है। ये इतना दिया हुआ है। आगे दर्शाना क्या है, सिद्ध क्या करना है, ये सब दिया हुआ है कि त्रिभुज APD सर्वांगसम त्रिभुज CQB के, ये सिद्ध करना है। AP बराबर CQ ये बराबर शो करना है। AQB त्रिभुज AQB बराबर सर्वांगसम त्रिभुज CPD और फिर AQ बराबर CP और साथ साथ AQCP को एक पैरेललोग्राम है, अर्थात समांतर चतुर्भुज सिद्ध करना है AQCP को। आइए देखते हैं कैसे करते हैं। सबसे पहले लिख लेते हैं दिया हुआ है। दिया है, ये आपको हमेशा लिखना होता है कि ये एक्सप्लेन, ये जो प्रेजेंट करने का एक तरीका है कि कोई भी आपको क्वेश्चन करना होता है उसको पहले सबसे पहले लिखना चाहिए दिया क्या है, फिर सिद्ध क्या करना है और उसके बाद जो है प्रूफ वगैरह या फिर जो हल वगैरह अगर हम बात करते हैं, कोई क्वेश्चन है नॉर्मल हल करना है, सोल्व करना है तो हल, ये आपको लिखने का तरीका होता है। इसको लिखते हैं, मार्क्स अच्छे आते हैं और साथ साथ प्रेजेंट भी अच्छा रहता है, सामने वाला अच्छी तरह से जो एग्जामिनर होता है वो अच्छी तरीके से समझ पाता है। तो आइए देखते हैं, दिया है समांतर चतुर्भुज ABCD, अर्थात ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है। एक तो ABCD को समांतर चतुर्भुज दिया था, साथ साथ विकर्ण BD पर दो बिंदु P और Q इस प्रकार स्थित हैं कि DP बराबर BQ। तो आप ये पूरी लाइन भी लिख सकते हैं या फिर लिख सकते हैं साथ ही DP बराबर PQ BQ आपको दिया हुआ है, इतना आपको दिया हुआ है। अब जो सिद्ध करना है, काफी सारे पार्ट्स हैं वो यहां पर ना लिखकर सिद्ध करना है, आप वहां से देख सकते हैं। तो यहां पर अब लिखना है हमें सिद्ध करना है, तो वो जो सारे पार्ट हैं वो यहां पर आ जाएंगे। ठीक है, अब यहां पे देखते हैं प्रमाण किस तरीके से इसको हम प्रूफ करते हैं, सिद्ध करते हैं। सबसे पहले अपने को क्या करना है, यहाँ पे जो फर्स्ट पार्ट दिया हुआ है, फर्स्ट पार्ट में क्या कहा है, त्रिभुज APD सर्वांगसम त्रिभुज CQB। तो APD कहां दिख रहा है, APD अर्थात ये त्रिभुज, और CQB, CQB अर्थात ये त्रिभुज, इन दोनों त्रिभुजों को अपने को क्या करना है, सर्वांगसम सिद्ध करना है। तो इन दोनों त्रिभुज को लेकर चलते हैं। तो हम लेते हैं त्रिभुज, पहला पार्ट जो है त्रिभुज APD व त्रिभुज CQB में, CQB में किस तरीके से करने वाले अपने हम इसको देखिए। आप जानते हैं ABCD क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा बराबर होती है, अर्थात ये भुजा इस भुजा के क्या होगी, बराबर होगी, ये बात आप जानते हैं। उसके बाद आप जानते हैं अगर कोई जो है ये समांतर चतुर्भुज है तो यहाँ पे क्या होगा, ये क्या होगा, विकर्ण जो है मतलब, या फिर आप ये भी देख सकते हैं कि दो रेखाएं समांतर है और एक तिर्यक रेखा काटती है, तो यहां से जो एकांतर कोण बनेंगे वो कोण कैसे बनेंगे। अब हम इन दोनों त्रिभुजों की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब ये कोण जो है इस वाले कोण के क्या होगा, एकांतर होगा। तो ये कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं, आप ये भी जानते हैं। तो हम यहां से इन कोण को बराबर कर देंगे, एक भुजा ये भुजा बराबर हो गई, कोण ये कोण बराबर हो गए। अब कोण और भुजा हुई, अब हम क्या करेंगे, हमें दिया है डीपी बराबर बी क्यू, डीपी बराबर किसके लिए, डीपी बराबर बी क्यू के है। तो मतलब दो भुजा एक कोण, मतलब भुजा कोण भुजा सर्वांग समता नियम से, एस ए एस सर्वांग समता नियम से हम इन दोनों त्रिभुजों को क्या कर देंगे, सर्वांगसम सिद्ध कर देंगे। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, भुजा मतलब बीसी बराबर, पहले हमने एपीडी लिया तो हम एपीडी की ये वाली भुजा लेंगे एडी, क्योंकि आप जानते हैं जो त्रिभुज पहले लिया होता है हम उसके पार्ट्स को पहले लेते हैं। तो यहां पे क्या करेंगे, एडी बराबर सी क्यू बी में बीसी, तो एडी बराबर बीसी के, और ब्रैकेट में आपको कारण देना है समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं, सम्मुख भुजाएं। उसके बाद क्या करेंगे, अपने को यहां पे क्या करना है कि ये भुजा बराबर हो गई, साथ साथ अब कोण, मतलब कोण ये कौन सा होगा, सी बी क्यू, पहले वो वाला त्रिभुज लिया है तो कौन हो जाएगा आपका P D A D P, कोण ए डी पी बराबर होगा कोण सी बी क्यू, कोण सी बी क्यू, ये क्या हो गए आपके एकांतर अंतः कोण। तो आपको यहां पर लिखना है ये एकांतर अंतः कोण है, आपको कारण अवश्य देना है। तो ये क्या हो गए आपके एकांतर अंतः कोण। उसके बाद क्या हो गई कि अब यहां पर रह गया डीपी बराबर किसके है, बी क्यू के है, तो डीपी बराबर बी क्यू, ये क्या है आपको दिया हुआ है, तो आपको लिखना है ये भी दिया है। तो अब क्या करेंगे हम, इसीलिए कह सकते हैं त्रिभुज एपीडी, एपीडी सर्वांगसम है त्रिभुज सी क्यू बी के। क्लियर इतनी बात? और कैसे, एस ए एस सर्वांग समता नियम से, सर्वांग समता नियम से। अब उसके बाद क्या करेंगे हम, जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए, ये इसके सर्वांगसम हो गया, तो आप जानते हैं कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स जो होते हैं बराबर होते हैं, अर्थात संगत भाग जो होते हैं सर्वांगसम त्रिभुजों के बराबर होते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे संगत भाग हम कौन से बराबर करेंगे, हम एपी को, ये जो एपी है उसको बराबर कर सकते हैं किसके, सी क्यू के, एपी बराबर सी क्यू, इसीलिए हम कह सकते हैं एपी बराबर सी क्यू और ब्रैकेट में सी पी सी टी से। और ये क्या है आपका, ये आपका सेकंड पार्ट है। देखिए फर्स्ट पार्ट क्या करना था, ये दोनों को सर्वांगसम सिद्ध करना था, और सेकंड पार्ट में एपी बराबर सी क्यू ही करना था आपको, और वो कहां से आ गया आपका, सीपीसीटी से आ गया एपी बराबर सी क्यू। इसको क्या कर दीजिए, यहां सेकंड पार्ट कह दीजिए, और यहां पर हैंस प्रूफ भी कह दीजिए, क्योंकि सिद्ध हो गया एक पार्ट, और ये वाला पार्ट यहां पर सिद्ध हो गया था, हैंस प्रूफ इति सिद्धम, और साथ साथ आप इसको समीकरण एक कह दीजिए, क्योंकि ये आगे काम आएगी। अब हमें क्या करना है, अब हमें थर्ड पार्ट की ओर चलना है। थर्ड पार्ट देखिए, थर्ड पार्ट में क्या कहा है कि त्रिभुज ए क्यू बी और सी पी डी को सर्वांगसम सिद्ध करना है। देखिए कौन से हैं, ए क्यू बी और सी पी डी। अब इन दोनों को ले लेते हैं, त्रिभुज ए क्यू बी व त्रिभुज सी पी डी में, ए क्यू बी व त्रिभुज सी पी डी में। तो कैसे करेंगे, आप जानते हैं ये भुजा जो है इस भुजा के क्या है, बराबर है, समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा। एक बात, फिर उसके बाद क्या करेंगे हम, यहां से कोण, अब कोण भी बराबर करने हैं अपने को, तो कोण कौन सा बराबर करेंगे, आप बीडी विकर्ण को देखिए, बीडी विकर्ण के एक ओर का कोण ये कोण और दूसरी ओर का कोण ये कोण, मतलब एकांतर कोण हो गए, तो ये बराबर हो गए। भाई आपने क्या देखा, ये बीडी जो जा रहा है विकर्ण, मतलब एक तिर्यक रेखा जा रही है, तो आप यहां से देख सकते हैं, जैसे ये ये हो गए आपके, ये भुजा है और ये भुजा है, भाई ये भुजा दिख रही होगी आपको बी ए बी, और ये भुजा है आपकी सी डी, ये दोनों दिखाई होंगी आपको ए बी और सी डी। तिर्यक रेखा कौन सी काट रही है, बी डी, ये ऐसे जब काटी तो यहां पर त्रिभुज जो बने, ये त्रिभुज बना, ये त्रिभुज बना, तो ये जो कोण होगा वो इस कोण के बराबर, अर्थात ये जो कोण आपको दिखाई दे रहा है ये इस वाले कोण के हम बराबर कर रहे हैं, एकांतर कोण। और ये कोण किसमें आता है, इसी त्रिभुज में आता है, ए बी क्यू और C P C P D, ठीक है। तो ये कोण बराबर हो गए, भुजा बराबर हो गई, कोण बराबर हो गए। अब एक और भुजा बराबर कर देते हैं, वो कौन सी करने वाले हैं, वो यही डीपी बराबर बी क्यू था, डीपी बराबर बी क्यू, डीपी इस वाले त्रिभुज में आ गई, सीपीडी में देखेंगे तो डीपी भी आ गई और B Q A B Q में बी क्यू तो आई गई। तो आपको समझ में आ गया भुजा कोण भुजा से ये दोनों त्रिभुज भी सर्वांगसम सिद्ध हो गए। तो यहां पर क्या करेंगे हम, सबसे पहले भुजा ले लेते हैं, ए बी बराबर ए बी बराबर सी डी की, ए बी बराबर सी डी, और ये भी समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजा, तो यहां पे लिखना पड़ेगा आपको समांतर चतुर्भुज की की सम्मुख भुजा, सम्मुख भुजा। अब ये भुजा क्या हो गई आपकी, बराबर हो गई। फिर उसके बाद क्या करेंगे, कोण, कोण कौन सा लेंगे, सबसे पहले ए क्यू बी त्रिभुज है, तो यहां कोण ए बी क्यू, कोण ए बी क्यू बराबर होगा इस वाले त्रिभुज को देखिए, कोण डी, कोण पी डी सी, कोण या कोण पी डी सी, क्योंकि ये कोण इस वाले कोण के बराबर है। क्लियर है। और ब्रैकेट में कर दीजिए एकांतर कोण, एकांतर कोण, क्योंकि आपको कारण अवश्य देना है। उसके बाद क्या करना है, भुजा हो गई, कोण हो गई, अब एक और भुजा जिसको हम कहते हैं डीपी बराबर बी क्यू, तो पहले हमने बी क्यू ले लेंगे क्योंकि ए क्यू भी त्रिभुज को ले रखा है, तो बी क्यू बराबर डीपी ये दिया है। हो गए तीनों भुजा कोण भुजा। तो अब कह सकते हैं इसीलिए त्रिभुज ए क्यू बी सर्वांगसम है त्रिभुज सी पी डी के, और ब्रैकेट में कारण एस ए एस सर्वांगसमता नियम से, एस ए एस सर्वांगसमता नियम से। इस तरीके के क्वेश्चन जो होते हैं वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। ये आसान भी बहुत हैं, इसमें कुछ खास करना तो नहीं है, आसान भी है लेकिन ये इंपॉर्टेंट भी है। तो यहां से आपका जो है थर्ड पार्ट जो है वो प्रूफ हो गया है, हैंस प्रूफ कि भाई आपका थर्ड पार्ट में यही करना था, ये दोनों त्रिभुज क्या है सर्वांगसम है, ए क्यू बी सर्वांगसम त्रिभुज सी पी डी के। अब उसके बाद फोर्थ पार्ट देखिए, उसमें कहा ए क्यू बराबर सी पी, और आप जानते भी हैं कि जब ये दो त्रिभुज सर्वांगसम हो गए तो अब हम इनके संगत भाग बराबर करेंगे। संगत भाग में कर दीजिए ए क्यू जो है भाग वो बराबर किसके हैं, सी पी के। तो यहां पे से कर देंगे ए क्यू बराबर सी पी और ब्रैकेट में सी पी सी टी से, क्योंकि ये इन दोनों त्रिभुजों के क्या है कोरस्पॉन्डिंग पार्ट है, और ये आपका फोर्थ पार्ट भी यहां पर हो जाता है, इसको भी बोल दीजिए हैंस प्रूफ। उसके बाद अपने को क्या करना है, ये तो हो गया। फिर फिफ्थ, फिफ्थ पार्ट में कहा कि ए पी सी क्यू एक पैरेललोग्राम है, सर, अ, समांतर चतुर्भुज है, क्योंकि इंग्लिश में उसको पैरेललोग्राम बोलते हैं। तो समीकरण एक इसको माना था, इसको भी समीकरण दो मान लीजिए। और आप जानते हैं कि ए पी बराबर आ रहा है सी क्यू के, ए पी क्या है, आप अपने यहां पर देखिए, इस सिर्फ इतने हिस्से को आपको देखना है, यहां पर इन सबको भूल जाइए। अब उसने कहा ए पी सी क्यू एक पैरेललोग्राम है, तो ए पी सी क्यू इसको देखिए, और ए पी क्या आ रहा है अपने, ए पी बराबर आ रहा है किसके, सी क्यू के, मतलब ये भुजा इस भुजा के बराबर आ रही है, और ए क्यू बराबर किसके आ रहा है, सी पी के। समीकरण दो देखिए, ए क्यू बराबर सी पी, ए क्यू क्या है, ये ए क्यू बराबर किसके आ रहा है, सी पी के। अर्थात ए पी सी क्यू चतुर्भुज को अगर आप देखते हैं तो उसकी आमने सामने की भुजा बराबर आ रही है, तो अब आप इसको क्या कह सकते हैं, समांतर चतुर्भुज, क्योंकि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं क्या होती है, बराबर होती हैं। तो समीकरण एक फिफ्थ पार्ट में, फिफ्थ पार्ट जो है उसमें क्या करोगे आप, समीकरण एक व समीकरण दो से, समीकरण एक और दो से क्या पता लग रहा है, ए पी सी क्यू एक समांतर चतुर्भुज है, ए पी सी क्यू एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है, हैंस प्रूफ इति सिद्धम। यही सिद्ध करना था कि ए पी सी क्यू क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। इस प्रकार इसमें यहाँ पे पांच पार्ट थे और सारे पार्ट्स क्या थे, एक दूसरे से क्या है, मिलते जुलते थे। मतलब अगर आप एक पार्ट सोल्व करा तो दूसरा पार्ट अपने आप सोल्व हो गया, तीसरा पार्ट सोल्व किया चौथा पार्ट सोल्व हो गया, और ये सारे सोल्व होते पांचवा पार्ट तो उन दोनों के पार्ट से ही अपने आप सोल्व हो गया, मतलब सब एक दूसरे से रिलेटेड थे। और ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसमें कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.